नमस्कार, मैं बना रही हूँ Naan. Naan के लिए दो कटोरी Maida ले ली और Maida में थोड़ा सा बीच में गड्ढा करके उसमें मैं डाल दूँगी बेकिंग सोडा, थोड़ा इनो, आधा चम्मच तेल, नमक, आधा चम्मच चीनी। सबको अच्छे से मिला दूँगी। अच्छे से मिला दीजिए। मिलाने के बाद उसमें नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी ले से आटा को गूंद दीजिए। मैदे को गूंद कर उसको दो घंटे, डेढ़ घंटे के लिए रख दीजिए। इसको देखिए हम रख दिए हैं। अब ये देखिए निकाल कर लाए इसे और मैं इसको फिर से थोड़ा आटे के डो को अच्छे से थोड़ा घुमा दूँगी। और फिर इसका लोई काट कर मैं Naan की तैयारी करूँगी। Naan मोटा महीन बन सकता है अपने से। और देखिए Naan को हाथ से टिप दीजिए। टिपने के बाद थोड़ा बेलन से मैं चला दूँगी। इसको चलाने के बाद कलौंजी छिड़क कर और इसमें हरा धनिया डालकर बेल दूँगी और इसे पलट दीजिए। पलट कर हाथ से तेल लगा दीजिए। तेल नहीं, सॉरी, पानी। पानी इसलिए लगा देते हैं कि तवा को पहले से गरम करते हैं और उस पर ये इसको चिपा, चिपका दीजिए। थोड़ा हाथ से दबाकर और इसे पलट कर सेक दूँगी। Naan बनकर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी है और इस पर घी लगा दूँगी। घी लगाने के बाद इसे देखिए मैं मोड़ कर दिखा रही हूँ। ये फर्स्ट क्लास का बिल्कुल मुलायम है, खाने में बहुत टेस्टी। अब मैं इसके लिए बना रही हूँ Kaju Matar की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी आप देख लीजिए, मटर है, Kaju है। एक Pyaz को काट कर और Kaju को पानी में डालकर मैं उबाल दूँगी। जैसे ही इसमें बॉयल आने लगेगा, इसको मिक्सर के जार में पलट दूँगी। पलट कर थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे पीस देंगे। फ्राई पैन में Kaju को डालकर फ्राई कर देंगे। बचे हुए Kaju को इसमें मसाला, इलायची, दालचीनी, हरी इलायची, Tej Patta, Kali mirch डालकर, Pyaz डालकर भून दूँगी। थोड़ा पानी डालकर मसाले को पलट देंगे। Haldi डाल दे रहे आधा चम्मच, आधा चम्मच इसमें डलेगा Dhaniya Powder, Garam masala आधा चम्मच, Namak स्वाद के अनुसार। इसे डालकर मिला दूँगी। मिलाने के बाद Lal mirch, इसे अच्छे से भून देंगे चलाकर। अब इसमें डाल दे रहे हैं जो Pyaz और Kaju का पेस्ट था, उसको डालकर मिला देंगे। मिला लीजिए। मिलाने के बाद हरा मटर इसमें डाल देंगे। डालकर सबको अच्छे से मिलाकर ढककर इसे दो मिनट पका देंगे। देखिए सब्जी बनकर तैयार है। इसमें Cream डालकर मिला देंगे। ये बहुत ही टेस्टी सब्जी है, बहुत स्वादिष्ट है, बिल्कुल शादियों जैसे, शादियों में जैसे मिलता है वैसे सब्जी है। और इसे बनकर तैयार है ये, और मैं इसको पलट दूँगी। देखिए बहुत टेस्टी सब्जी है और पौष्टिक है। हरा धनिया से गार्निश करके मैं मिलूँगी अगले वीडियो में। सर्व कर दी हूँ। देखिए Naan सब्जी को।